नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel GS point Ashish में। आज हम पढ़ते हैं कांग्रेस का सूरत विभाजन 1907 ईस्वी। 1905 ईस्वी के बंगाल विभाजन का। कांग्रेस के उदारवादी और उग्रवादी गुटों के बीच बढ़ते हुए मतभेद पर स्पष्ट प्रभाव पड़ा था। 1905 ईस्वी में जब कांग्रेस का अधिवेशन गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में बनारस में हुआ था तो उदारवादियों एवं उग्रवादियों के मतभेद खुलकर सामने आ गए थे। इस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने नरमपंथियों के ब्रिटिश सरकार के प्रति उदार एवं सहयोग की नीति की कटु आलोचना की। तिलक की इच्छा थी कि स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन का पूरे बंगाल तथा देश के अन्य भागों में तेज़ी से विस्तार किया जाए, जबकि उदारवादी इस आंदोलन को केवल बंगाल तक ही सीमित रखना चाहते थे। उग्रवादी चाहते थे कि बनारस अधिवेशन में उनके प्रस्ताव को सर्वसम्मति से स्वीकार किया जाए, जबकि उदारवादियों का मत था कि बंगाल विभाजन का विरोध संवैधानिक तरीके से किया जाए। कांग्रेस का अगला अधिवेशन 1906 ईस्वी में कलकत्ता में हुआ। इस अधिवेशन में अध्यक्ष पद के लिए उदारवादी एवं उग्रवादी गुटों के बीच विवाद उत्पन्न हो गए, लेकिन दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष चुन लिए जाने के बाद यह विवाद खत्म हो गया। उग्रवादियों ने दबाव डालकर स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा एवं स्वशासन से जुड़े चार प्रस्ताव पारित करवा लिए और इसी अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का उल्लेख भी किया था। कांग्रेस का अगला अधिवेशन नागपुर में प्रस्तावित था, जो कि उग्रवादियों का गढ़ माना जाता था। अंतिम समय में इसके स्थान का परिवर्तन कर सूरत में कर दिया गया। दिसंबर 1907 ईस्वी में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन ताप्ती नदी के किनारे सूरत में हुआ और इसी अधिवेशन में उग्रवादियों ने अध्यक्ष पद के लिए लाला लाजपत राय का नाम प्रस्तावित किया, किंतु उदारवादियों ने रास बिहारी घोष को अध्यक्ष पद पर प्रतिष्ठित कर दिया। और साथ ही उग्रवादियों द्वारा 1906 ईस्वी के अधिवेशन में पास कराए गए चारों प्रस्ताव स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन के मुद्दे पर मतभेद खुलकर सामने भी आया, जिसके परिणाम स्वरूप प्रथम कांग्रेस विभाजन के रूप में सामने आया।
अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906, foundation of all India Muslim League 1906। Bengal विभाजन हिंदू और मुसलमानों के बीच सांप्रदायिक फूट डालने का सबसे बड़ा कारण बना। बंगाल विभाजन की घोषणा के बाद ही 1 अक्टूबर 1906 को आगा खां के नेतृत्व में मुसलमानों का एक शिष्टमंडल तत्कालीन वायसराय लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिला। लॉर्ड मिंटो द्वारा यह आश्वासन दिया गया कि एक संप्रदाय के रूप में मुसलमानों के राजनीतिक अधिकारों की सुरक्षा की जाएगी। ब्रिटिश सरकार से इस प्रकार का आश्वासन मिलने के बाद पूर्वी बंगाल में मुसलमानों द्वारा बंगाल विभाजन के पक्ष में सभाओं का आयोजन किया गया। ढाका के नवाब सलीमुल्लाह के नेतृत्व में 30 दिसंबर 1906 ईस्वी को ढाका में आयोजित एक बैठक में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना की गई। इस लीग के प्रथम अध्यक्ष वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन थे, लेकिन नवाब सलीमुल्लाह इसके संस्थापक अध्यक्ष थे। मुस्लिम लीग की स्थापना के तीन उद्देश्य थे। पहला, मुसलमानों में ब्रिटिश सरकार के प्रति निष्ठा बढ़ाना। दूसरा, मुसलमानों को राजनीतिक अधिकारों का विस्तार एवं उनकी रक्षा करना। तीसरा, लीग के अन्य उद्देश्यों को दुष्प्रभावित किए बिना अन्य संप्रदायों के प्रति असहिष्णुता एवं कटुता की भावना के प्रसार को रोकना भी था। प्रारंभिक वर्षों में मुस्लिम लीग का उद्देश्य अपनी स्थिति को मजबूत करना तथा पृथक निर्वाचन के लिए संघर्ष करना था। 1908 ईस्वी में मुस्लिम लीग के अमृतसर अधिवेशन में पृथक निर्वाचक मंडल की मांग की गई थी, जिसे 1909 ईस्वी में मार्ले मिंटो सुधारों ने मान लिया था।